ram को लेकर अभी भी विपक्ष और सत्ता पक्ष में नोकझोंक देखा जा सकता है। आज अनुपूरक बजट को पेश करने के दौरान आपको बता दें कि ram के नाम पर उस समय विपक्ष तमतमा गया जब मंत्री सुरेश खन्ना ने सीएम योगी को राजनीति का ram बता दिया, जो राजनीति में असुरी शक्तियों के नाश के लिए आए हैं।
मौका था Uttar Pradesh विधानसभा में अनुपूरक बजट पेश करने का। मंत्री सुरेश खन्ना सदन में बोल रहे थे और उनके बाएं तरफ बैठे थे मुख्यमंत्री yogi adityanath. ram राज्य की बात आते ही विपक्ष के नेता राम गोविंद चौधरी ने टिप्पणी की तो सुरेश खन्ना ने सीएम योगी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये तो राजनीति के ram हैं।
ये बिल्कुल सही है, ये तो राजनीति के ram हैं, राजनीति के ram, और ये आसुरी शक्तियों को पराजित करने के लिए यहाँ बैठे हैं।
ram का नाम तो एसपी नेता राम गोविंद चौधरी के नाम में शुरू में ही शामिल है, लेकिन सुरेश खन्ना ने अपने सीएम को ही राजनीति का ram बता दिया। जाहिर है दिल पर चोट तो लगनी ही थी।
और ram से किसी की तुलना करना ये बुद्धिहीनता है। ram से तुलना किसी की हो ही नहीं सकती, अतुलनीय है ram, और ram सबके हैं और मुख्यमंत्री सबके नहीं।
congress विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि आसुरी शक्तियों का नाश कहां हुआ है।
किसानों की समस्या, महिलाओं के साथ हो रहे अपराध, इन असुरों का नाश कौन करेगा? क्या यही रामराज है जहां बेटियों को जिंदा जलाया जाता हो? क्या इसी को रामराज कहते हैं कि जब नौजवान नौकरी की बात करे तो उसके ऊपर लाठियां बरसा के उसके खिलाफ मुकदमे लिखा दो? जब किसान अपने अधिकार की बात करे तो उसको पुलिस से पिटवाओ, उसकी संपत्ति को जब्त कर लो। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ऐसा रामराज Uttar Pradesh की सरकार को नहीं चाहिए।
अयोध्या में ram मंदिर का निर्माण भी हो रहा है, जिसका श्रेय बीजेपी और सरकार लेती रहती है, लेकिन ram को लेकर अभी भी विपक्षी दलों को अक्सर अपने हथियार पैने करते हुए देखा जा सकता है। Team news state.
UP विधानसभा चुनाव से पहले congress और बीजेपी में ट्वीट वॉर छिड़ गया है और यूपी में सरकारी नौकरियों को लेकर congress और बीजेपी आमने सामने हैं। प्रियंका गांधी ने योगी सरकार की 4 लाख सरकारी नौकरियों को देने के दाव पर निशाना साधा है और ट्वीट किया है। प्रियंका गांधी ने लिखा है कि अगर नौकरी दी गई है तो उनका ब्यौरा क्यों नहीं दिया गया। प्रियंका के इस ट्वीट के बाद बीजेपी भी हमलावर हो गई है और यूपी में दी गई सरकारी नौकरियों को आंकड़ों के साथ ट्वीट किया।
प्रियंका वाड्रा जी और congress पार्टी के तमाम नेताओं का यह अभ्यास बन गया है कि वो भारतीय जनता पार्टी की yogi adityanath सरकार के बारे में समय समय पर अफवाहें और झूठ फैलाते रहे। जब कोरोना का कालखंड था तो बसों की फर्जी सूची भेज देने का काम किया था, अब नौकरियों को लेकर के भ्रम फैलाते हुए ट्वीट कर रहे हैं। Uttar Pradesh में yogi adityanath सरकार ने 4 लाख से अधिक नौकरियां बिना भाई भतीजावाद के, बिना जातिवाद के, बिना सिफारिश और भ्रष्टाचार के आज पारदर्शी तरीके से देने का काम किया है।